जानेंगे RVNL share को।
है। अशु सर, कैश स्टॉक्स की आप बात कर रहे थे, आपसे अपडेट लेना था RVNL पर। रेल स्टॉक्स आज जबरदस्त मोमेंटम है, आज आपकी फ्राइडे की रिकमेंडेशन भी थी, ऑफकोर्स वहां पर थोड़े पोजीशन बड़े टारगेट्स हैं 170 175 के, बट तब की रिकमेंडेशन से अब तक ही करीब बारह साढ़े बारह परसेंट की मूव दिख रही है RVNL पर। एक बार इस पर अपडेट दे दें सर।
दीपांशु, मैंने अभी ओपनिंग में यही बात की थी कि जिस तरह का ट्रैक्शन बन रहा है ये थोड़ा सा ओवर लगता है, तो मुझे लगता है कि मतलब पोजिशनली तो स्टॉक में कोई दिक्कत नहीं है, सारे स्टॉक्स चल रहे हैं, लेकिन पिछले दिनों से जिस तरह से चल रहे हैं और ऊपर के लेवल में भी एक एक दिन में बारह बारह पंद्रह परसेंट मूव, तो Deepanshu out of sheer discipline, जो अनिल जी ने एक वर्ड यूज किया था इंट्रोस्पेक्शन, हम ये इंट्रोस्पेक्शन क्लाइंट से कर रहे थे कि मतलब ऐसे ऐसे प्रॉफिट आ रहे हैं तो एक बार बुक करना चाहिए, नीचे जरूर मिलेगा दीपांशु, अगर यही मतलब 145 में भी वापस आ जाएगा तो हम फिर क्लाइंट्स को बोलेंगे ले ले कि अल्टीमेटली लेके रखना है, लेकिन जिस तरह से एक सौ साठ, बासठ, पैंसठ तक अभी मैंने देखा था, हमने 157 से प्रॉफिट बुकिंग की जरूर रिकमेंडेशन दी है, ओनली आउट ऑफ डिसिप्लिन कि जो एक एक दिन में इतने मूवमेंट के बाद भी इस तरह से बढ़ रहे हैं, ये कहीं ना कहीं ये थमेगा। मतलब इतना, इतना कोई फंडामेंटल चेंज नहीं हुआ है, इतना इस तरह का जस्टिफिकेशन नहीं है, लेकिन ऐसा मार्केट में होता है, कई बार होता है, लॉजिक भी डिफाई करता है कि क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, री रेटिंग भी होती है, बट आपको तो हमेशा मतलब ये मार्केट हमेशा रहेगा, डिसिप्लिन तरीके से बुक करना चाहिए। लेकिन अब उस, उस तरह से देखिए ना, आप अगर if you compare these stocks with other stocks, कैसे कैसे धीरे धीरे करके बढ़ रहे हैं, रोज स्क्रीन पे बढ़ते हैं, जो अनिल जी कहते हैं सबसे अच्छी चीज है कि सब लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब ऐसे में अगर पंद्रह पंद्रह परसेंट एक एक दिन में बढ़ के ऊपर कोई ले ले कि मतलब पागलपन हो रहा है, तो अगर दस परसेंट पांच परसेंट नीचे आ गया तो लगेगा उसको गलत हो गया। तो ऐसे में प्रूडेंट चीज ये होती है कि डिसिप्लिन प्रॉफिट बुकिंग करें और नीचे में जरूर लें वापस।
हम्म, थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग करें, नीचे में वापस लें। ऐसा नहीं है कि मौका नहीं है, स्टॉक अच्छा नहीं करेंगे, बट अभी थोड़ा प्रॉफिट बुक करने का वक्त आ गया है।
हम्म, तो चलिए ये है आपके लिए रेलवे स्टॉक्स पर खरीदारी, प्रॉफिट बुक करने की राय।